अस्सलाम प्यारी प्यारी YouTube family welcome back to my channel this is Fajar Asim Khan. I hope कि आप सब ठीक ठाक होंगे और खैरियत से होंगे। आज का जो vlog है वो आप लोगों ने पूरा देखना है और मुझे बताना है कि आप लोग को ये वाला vlog कैसा लगा है। जो लास्ट vlog मैंने अपलोड किया था उसमें मैंने बताया था कि हम लोग घर शिफ्ट करें इस वाले vlog में मैं अपनी सारी रूटीन शेयर करूँगी नए घर में कैसे सेटिंग कर रहे हैं क्या क्या कर रहे हैं और आप लोगों ने अपने सजेशन भी देने हैं कि कैसी सेटिंग की जाए और जो सेटिंग कर रहे हैं वो आप लोग को कैसी लग रही है। उसके अलावा कुछ चीज़ें वगैरह भी ख़रीदें, ख़रीदनी है इस vlog में वो आप, वो भी आप लोगों को दिखाऊँगी कि घर के लिए कौन कौन सी चीज़ें ख़रीदनी हैं और कौन सी ख़रीदी हैं, आप लोग के सबके मशवरे के साथ चलेंगे। और इसके अलावा आप बहुत सारे जो आप में से फ्रेंड्स हैं, सबने बहुत सारी बातें पूछी हुई थी, उनमें से एक क्वेश्चन ये वाला बहुत ज़्यादा था कि ये वाला जो घर आप लोगों ने, जिसमें आप लोग शिफ्ट हुए हैं या आपका अपना घर है, ये आप लोगों ने रेंट पे लिया है। तो ये वाला जो घर जिसमें हम अब शिफ्ट हुए हैं, ये वाला हमारा अपना घर नहीं है, हमने रेंट पे लिया, हमारा अपना घर नहीं है। तो अल्लाह ताला से दुआ है आप सबके लिए भी और हमारे लिए भी कि अल्लाह ताला सबको अपना घर दें, अपने घर में रहने की तौफीक अता फरमाएँ। और आई होप आप लोग ये vlog एंजॉय करेंगे और बाकी बातें जो है vlog में करते हैं और ये vlog स्टार्ट कर लेते हैं।
अच्छा जी तो फ्रेंड्स आज का जो vlog है वो दिन के टाइम से स्टार्ट कर रही हूँ। अभी आप देख रहे हैं कि हम गाड़ी में बैठे हुए हैं और हम जा रहे हैं। कुछ चीज़ें ख़रीदनी थी। एक तो मम्मा का आईडी कार्ड जो है वो एक्सपायर हो गया था, वो नया बना है तो वो पिक करना था। और उसके अलावा हम लोग जा रहे हैं, कुछ शॉपिंग करनी थी नए घर के लिए। मैंने आप लोगों को स्टार्ट में बताया था vlog के कि आज इस vlog में मैं आप लोगों को दिखाऊँगी कि हमने क्या क्या चीज़ें ख़रीदी हैं और इसके अलावा कुछ सेटिंग के हवाले से भी आपसे गपशप होगी कि घर में सेटिंग कैसे की जाए। और इसके अलावा अली और अहमद के कुछ कपड़े लेने हैं, वो भी शॉपिंग कर। तो सबसे पहले जो है वो हम जो crockery वगैरह ख़रीदनी थी और इसके अलावा घर में और जो चीज़ें ख़रीदनी थी उनके लिए हम आए हैं। ये एक crockery वाली शॉप है, यहाँ पे आए हैं। आप लोगों को पता होगा जो लोग मुझे बहुत टाइम से मेरे व्लॉग्स देख रहे हैं, जो new है चैनल पे वो भी देख सकते हैं पहले वाले व्लॉग्स। तो हम हमेशा जो है ये अंकल हमारे बर्तनों वाले एक ही हैं, उनकी शॉप से ही हम बर्तन लेते हैं। मेरी मम्मा के जहेज़ के बर्तन भी इन्हीं से ही लेते थे मम्मा वगैरह। और इसके अलावा हम लोग भी अब बर्तन इन्हीं से लेते हैं। सबसे अच्छी बात इनकी है कि ये बहुत अच्छी तरीके से डील करते हैं, नाइस डील करते हैं कस्टमर्स को। तो इनके पास वैरायटी भी काफ़ी होती है, तो हम चीज़ें अब ख़रीद रहे हैं बैठे हुए। अच्छा जी, उस शॉप से जो भी शॉपिंग की थी crockery वगैरह की, वो सारी चीज़ें जो है वो मैं घर जाके आपको दिखाऊंगी। मामा के vlog में भी आप देख लेंगे और मेरे vlog में भी। और इसके अलावा अभी हम आए हैं इंजन पे, यहाँ पे जो है वो ऑफ़ है, हर ब्रांड पे ही ऑफ़ है आजकल। तो हमने सोचा कि अली और अहमद के लिए कुछ कपड़े ले लेते हैं, तो वो भी शॉपिंग कर लेते हैं, आपको दिखाती हूँ मैं। तो फ्रेंड्स अभी मैं इधर उधर ऐसे लूर लूर कर रही हूँ दुकान में, मुझे कोई पता नहीं है कि भाई क्या ये लोग ले रहे हैं क्या नहीं, क्योंकि जो लोग मुझे पहले से देख रहे हैं उनको पता है कि मुझे कोई भी <laughs> मतलब मैंने पहले भी आप लोगों को बताया था मुझे कोई इंटरेस्ट नहीं है लड़कों की शॉपिंग में, ना ही मुझे समझ आती है कि क्या लेना चाहिए। ये काम मिशल का है, मिशल ही ज़्यादातर जो है ना वो शॉपिंग वगैरह अली अहमद की करवाती है, उसे पता होता है कौन से कपड़े लेने और कौन से नहीं लेने। तो अली जो है वो ट्राई करके देख रहा था और मिशल उनको बता रही थी कि कौन से लेने चाहिए और कौन से नहीं। और मैं बस उनका मुँह देख रही थी ऐसे ही। बस फिर वहाँ से भी जो शॉपिंग की थी वो भी अब मैंने सोचा कि मैं आपको घर ही जाके दिखाऊँगी। और उसके बाद जैसे गर्मी है बाहर तो बहुत ही ज़्यादा फील होता है। जैसे मतलब बाहर निकलो तो फिर मैंने मामा को कहा कि हम जूस पीते हैं। तो अभी हम वेट करें हमने ऑर्डर दे दिया जूस का। अच्छा जी, अभी जूस वाली शॉप पे जब ऑर्डर करते तब मुझे पता चला कि जूस के अंदर इतनी वैरायटी आ गई है कि जामुन का भी जूस मिल जाता है और उसके अलावा आलू बुखारे का भी मिल जाता है। तो मिशल और मम्मा ने और अली ने आड़ू का जूस ऑर्डर किया था और मैंने आलू बुखारे का जूस ऑर्डर किया था। आप लोग भी बताइए कि आप लोगों को कौन सा जूस अच्छा लगता है। तो ट्राई करते हैं इसे। और देखिए नहीं, मेरे फेस एक्सप्रेशन से आपको पता चल रहा होगा गाइस कि जूस कैसा है। इंतहा का खट्टा, बचपन की खाई हुई इमलियाँ मुझे याद आ गई हैं। लेकिन चलें फ्रेश है अच्छा है, आप लोग भी फ्रेश जूस पिया करें, बहुत अच्छा होता है। और हमने फिर मिशल को भी पिक किया था रास्ते में से, उसकी ऑफ़िस से। तो अब हम बैठे जूस इंजॉय कर रहे हैं अपना। और ये जो आप क्लिप देख रहे हैं, ये भी उसी दिन रात का, ये ये वाला दिन मेरा पूरा जो है ऑलमोस्ट बाहर गुजरा। मैं पहले शॉपिंग वगैरह करके आई घर मतलब मामा वगैरह के साथ सब हम लोग शॉपिंग करके आए घर की। उसके बाद फिर अभी हम जा रहे हैं बाहर से कुछ खाने के लिए लेने, क्योंकि आज हमने पार्टी करनी है। मामा ने कहा था जिस दिन shifting बिल्कुल अच्छे तरीके से कंप्लीट हो जाएगी उस दिन पार्टी करेंगे। तो अब हम खाने पीने के कुछ सामान लेने जा रहे हैं, आप लोग भी साथ चलें, देखें हम क्या लेते हैं। पहले हम गए थे अलमायदा, वहाँ से हमने कुछ चीज़ें वगैरह ली थी, पिज़्ज़ा वगैरह जो भी खाने पीने की चीज़ें होती हैं। और मैंने जो है, मुझे ये एफ़ एफ सी के विंग्स काफ़ी अच्छे लगते हैं, तो फिर मैंने सोचा कि मैं यहाँ से विंग्स ले लेती हूँ। अली विंग्स लेने गए और हम उसका वेट कर रहे हैं। तो ਇੱਥੇ ਵੇਖੋ मैं घर आ गई हूँ, <laughs> घर आ गए मम्मा वगैरह बाहर लगा रहे हैं चीज़ें टेबल पे खाने के लिए और जो सारी चीज़ें हम लेके आए हैं। और मैं देख रही थी, देखें पूरा जो है वो स्टूडियो बना हुआ है पीछे, सब लोग अपने अपने फ़ोन लेके लगे हुए हैं। तो जल्दी जो है वो वीडियो वैसे नहीं ज़्यादा शूट करती, लेकिन जो है ना वो वैसे खड़ी बस मतलब फ़ोटोज़ वगैरह बनाती रहती है। और मैं जैसे ही खाना खुला है तो शादियों पे जैसे खाना खुलता है तो आंटियाँ खाना शुरू कर देती हैं, मैंने भी वैसे ही खाना शुरू कर दिया फटाफट, क्योंकि सब कुछ बहुत ही ज़्यादा यमी लग हो यमी यमी लग रहा था और मुंह में पानी आ रहा था देख के, और है भी बहुत ज़्यादा मज़ेदार था सारा कुछ। तो आएँ आप लोग भी खाएँ, आप लोग की भी पार्टी बनती है। <laughs> बहुत अच्छा था, देखिए मैं कैसे खा रही हूँ। तो friends, खाने पीने से जब मैं फ्री हुई हूँ तो मैंने सोचा कि मैं आप लोगों को ये भी दिखा दूँ कि आज हम जो crockery शॉप से शॉपिंग करके आए थे उस पर कुछ सामान जो है वो मम्मा ने अभी खोलने ही नहीं दिया। कुछ मैंने और मिशल ने जल्दी जल्दी खोल के जो है ये डाइनिंग टेबल पे सेट कर दिया। एक ये कटलरी सेट है और मुझे ये बहुत अच्छा लगा, आप लोग भी बताइएगा आप लोगों को कैसा लगा। और दूसरा जो है ये नमकदानियों का सेट है, ये स्पेयर वाली भी पड़ी हुई है, लेकिन जो है ना वो हम ये वाली लेके आए हैं डाइनिंग टेबल के लिए स्पेशल। तो आप लोग मुझे लाजमी कमेंट सेक्शन में बताइएगा और बाकी सामान भी जब खोलूँगी तो आप लोगों को दिखाऊँगी मैं।
अच्छा जी तो फ्रेंड्स ये जो आप देख रहे हैं क्लिप ये है सुबह के टाइम का। मैं सुबह उठी तो रात को मैं बहुत ज़्यादा गहरी नींद सोई थी और सुबह जब उठी तो मम्मी ने कहा कि भाई नाश्ता वगैरह आज बना लो और उसके अलावा बर्तन काफ़ी इकट्ठे हुए वो धो लो। तो मैंने सोचा कि जल्दी से अब किचन का काम समेट लेते हैं, आटा गूंद लिया, बर्तन जल्दी से वॉश कर लेते हैं क्योंकि आजकल लॉकडाउन है, सब घर हैं तो मैं कोशिश करती हूँ खुद ही काम कर लूँ सारा। नहीं जी फ्रेंड सारा काम हो गया है, मैंने सुगड़ बच्ची ने सारा काम कर लिया, किचन भी साफ़ हो गया और इसके अलावा बर्तन भी धुल गए हैं। अब हम जो है ना वो रोटियां पका लेते हैं। रोटियां भी क्या मतलब पराठे नहीं बनेंगे, ये तो दोपहर का ही ऑलमोस्ट खाना हो जाएगा क्योंकि हम लोग, मैं भी सूखी रोटी खाती हूँ, घर में ज़्यादातर सूखी रोटियाँ खाते हैं सब, सिर्फ अहमद और मम्मा जो है वो पराठे खाते हैं। आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा आप लोग पराठा खाना पसंद करते हैं, कौन कौन पराठा खाता है सुबह नाश्ते में और कौन कौन सूखी रोटी खाता है। मैं तो सूखी रोटी खाती हूँ। और इसके अलावा आजकल काम का बर्डन इतना ज़्यादा हुआ पड़ा है ना, ख़ासतौर पे ये shifting की वजह से। पहले तो ये होता था कि मतलब हम लोग मिल के उधर काम कर लेते, मिशल तजल्ली भी और मैं भी, लेकिन अब तो उनका काम और भी ज़्यादा हो गया क्योंकि उनकी मेडिसिन कंपनीज़ हैं, तो इस वजह से वो दोनों काफ़ी ज़्यादा बिज़ी होते हैं। खैर मिशल सुबह कुछ ना कुछ काम कर जाती है, बाकी है कि मैं उठती हूँ तो फिर मुझे करना पड़ता है। आप लोग भी मुझे बताइएगा कि मेरी तरह कौन आजकल घर पे वेला है, जो बिल्कुल कोई भी जिसने कोई जॉब नहीं है, जिसकी कोई भी वो सारा दिन आपकी क्या रूटीन रहती है। मेरी तो यही रूटीन रहती है, कोई ना कोई घर का काम कर लिया या फिर उसके अलावा वीडियो बना ली। तो जी किचन का काम ख़त्म हो गया और अभी मैं आई हूँ तो मैंने सोचा पानी पी लेते हैं। आप लोग भी पानी बहुत ज़्यादा पिया करें। मेरी भी आजकल कोशिश यही रहती है कि मतलब स्किन जो है वो गर्मियाँ हैं तो पानी ज़्यादा से ज़्यादा पिया जाए, डिहाइड्रेशन की वजह से स्किन बहुत रफ़ होती है। और ये मैं आप लोगों को अपना एक्सपीरियंस बता रही हूँ, मेरी स्किन पानी जिस दिन मैं नहीं पीती ना उस दिन मेरी स्किन ऑटोमेटिकली ड्राई ड्राई और रफ़ रफ़ होती है। तो पानी जो है वो ज़रूर पिया करें। और मैं यहाँ पे अपना पानी इंजॉय कर रही हूँ। पानी को इंजॉय करके पिया करें, दिल भर के पिया करें, खुशी से पिया करें। अच्छा जी, और कोई वीडियो बनाऊँ और आप लोग साथ कोई रेसिपी शेयर ना करूँ ये कैसे हो सकता है। तो ये रात को मैंने बहुत क्विक सा स्नैक एक घर में बनाया था जो अक्सर मैं बनाती रहती हूँ, तो मैंने सोचा रेसिपी आप लोग साथ भी शेयर कर देती हूँ, आप लोग ट्राई कीजिएगा और मुझे बताइएगा। अब यहाँ पे चिकन मैंने जो लिया है वो मिक्स लिया है और जो है ना उसको अच्छे तरीके से वॉश करके इसके अंदर डाला है लीमू, सिरका और नमक डाला है। नमक की तीनों चीज़ें आपने ऐड करनी है क्वांटिटी के मुताबिक। मैंने एक किलो चिकन लिया है, एक लीमू लिया है, तकरीबन तीन से चार सिरके के चम्मच डाले हैं और एक चम्मच भर के जो है ना मैंने नमक डाल दिया है, ठीक है। अब इनको अच्छे तरीके से जो है ना वो इन सब चीज़ों को जो है ना वो हमने मिक्स कर लेना है चिकन के अंदर। चिकन के अंदर पहले इन तीनों चीज़ों को मिक्स करने का मकसद ये होता है कि इससे चिकन के अंदर तक जो है ना वो सिरका और नमक जो है उनका रिएक्शन होता है और लीमू का रिएक्शन होता है, तो वो सिर्फ नमक जो है वो अंदर तक चिकन के चला जाता है। तो आपने इन सारी चीज़ों को जो है ना वो इसके अंदर जो है वो मिक्स करके उसके बाद जो है वो अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ ये अदरक लहसुन जो है इसका पेस्ट है। वैसे पाउडर भी घर पड़ा होता है लेकिन मैं कोशिश ये करती हूँ कि फ़्रेश अदरक लहसुन का पेस्ट डाला जाए। एक चम्मच भर के अदरक लहसुन का पेस्ट और एक चम्मच भर के हरी कुटी हुई हरी मिर्च आपने डालनी है। ये जो मैं डाल रही हूँ ये पपीता पाउडर है, कच्चा पपीता पाउडर।
इससे जो है वो अच्छी तरह चिकन पक जाता है और हाफ़ टी स्पून मैंने डाला है सूखा धनिया, साबुत सूखा धनिया और लाल मिर्च आपने डालनी है अपने टेस्ट के मुताबिक, जितनी आपको पसंद है, क्योंकि हरी मिर्च मैंने काफ़ी ज़्यादा डाल दी है, इसलिए लाल मिर्च मैंने सिर्फ वन टेबल स्पून डाला है, ठीक है। चाट मसाला जो है वो वन टीस्पून ऐड कर दिया है। कि यानी कि जो चीज़ें आपके घर मसाले जितने भी पड़े हैं आपने सारे ऐड कर देने हैं। हल्दी वन टीस्पून इसके अंदर डाल दिया आपके सामने मैंने। उसके अलावा अब ये बेसन ऐड कर रही हूँ। अगर बेसन जो है वो मैं ऐड कर रही हूँ इसलिए कि ये जितना भी मैंने इसके मैरिनेशन लगाई, डाली है सारी, वो उसको बाइंड कर देगा, ठीक है। अगर आपके पास बेसन नहीं है तो आप इसकी जगह में मैदा भी डाल सकते हैं, ठीक है। दोनों में से जो चीज़ अवेलेबल है वो ऐड कर दें। लेकिन आपने कोशिश करना है कि जो मसाला है वो ऐसे थिक थिक सा ही रहे चिकन के ऊपर, ज़्यादा जो है वो लिक्विड लिक्विड सा रनी रनी सी कंसिस्टेंसी ना हो, वरना जो है ये ऑयल में डालते साथ ही जो है ना वो उतर जाएगा चिकन के ऊपर से। अब ऑयल जो है उसको नॉर्मल गर्म करना है, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना। बहुत ही क्विक और इजी रेसिपी और टेस्ट इतना ऑसम होता है, इतना मज़ेदार होता है ना कि आप लोगों का दिल खुश हो जाएगा। अब इसको हम फ्राई कर लेते हैं मीडियम फ्लेम पे। दो से तीन मिनट एक साइड से फ्लेम एक लो फ्लेम पे पकाएंगे। और इसके अलावा ये है कि चिकन अंदर तक बहुत जल्दी पक जाएगा क्योंकि मैंने कच्चा पपीता पाउडर डाला है। कच्चा पपीता पाउडर आपको किसी भी ग्रोसरी शॉप से या फिर किसी भी पंसार के स्टोर से खुला भी मिल जाता है, ठीक है। तो आप लोग लाजमी घर रखें, वो बहुत अच्छी चीज़ है, ठीक है। अब इसे फ्राई कर लेते हैं। ये फ्राई हो गया। दो से तीन मिनट के अंदर मैंने सारी जो है वो मैरिनेशन की है और इसी के साथ ये तकरीबन चार से पाँच मिनट के अंदर ये फ्राई हो गया बेहतरीन सा। बड़ा मज़ेदार सा क्रिस्पी सा चिकन पकौड़ा स्टाइल का जो है ये स्नैक जो है ये रेडी है। अब हम इसको किसी ग्रीन चटनी वाले रायते के साथ, ज़ीरे वाले रायते के साथ या किसी भी केचप के साथ, सॉस के साथ इसको सर्व कर सकते हैं। मैंने इसको जो है वो डिश आउट कर लिया है। अभी सब जो घर वाले हैं वो अंदर बैठे हुए हैं और मैंने सोचा कि पहले मैं आप लोगों के सामने पेश कर दूँ इसको, आप लोगों को दिखा दूँ कि ये कैसा बना है। बिल्कुल टेंडर हो चुका है चिकन अंदर तक, इसके टेस्ट होगा ना टेस्ट हुआ ना तो आप लोगों ने मुझे बताना है। और ये इतना मज़ेदार बनता है ना और इतना ईजी बनता है, तो आप लोग ट्राई कीजिएगा, मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसे लगी है और आगे भी मैं अपलोड।
अच्छा जी, तो फ्रेंड्स आज का जो vlog है, I hope आप लोगों ने ये vlog एंजॉय किया होगा। आप लोग को मेरी सारी रूटीन जो मैंने शेयर की है, जो जो चीज़ें आप लोगों को बताई हैं, जो जो आप लोग से शेयर किया है, जो जो गपशप हुई है, आप लोगों को मज़ा आया होगा, आप लोगों ने एंजॉय किया होगा। अगर एंजॉय किया तो मेरे चैनल को subscribe कर लें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इसके अलावा मुझे बताया करें, लाजमी फीडबैक दिया करें अपना, मुझे बहुत खुशी होती है। अच्छा फीडबैक जो देते हैं उन उनका भी फीडबैक पढ़ के खुशी होती है, जिनका जो बुरा फीडबैक देते हैं उनके भी पढ़ के खुशी होती है, लेकिन जो बुरा फीडबैक देते हैं उनके पढ़ के हंसी भी बहुत ज़्यादा आती है। तो मैं कमेंट सेक्शन में जाके ना कमेंट्स पढ़ी थी आप लोगों के, किसी ने कमेंट किया होता, मुझे अब नाम याद नहीं, किसी ने कमेंट किया होता कि ना चावलों के अंदर सुसरी छुपा रही है, तो मुझे इतनी हंसी आई ना कि मतलब ये ये कैसी बात है, सुसरी चावलों के अंदर ही होती है और किस चीज़ के अंदर होती है, इसमें छुपाने वाली क्या बात है, चावलों के अंदर सुसरियाँ होती हैं। तो ऐसे ही आप लोगों के जो कमेंट्स होते हैं उनमें मैं हंसती भी हूँ और साथ मुझे जो है ना वो खुशी भी होती है, चाहे अच्छे कमेंट हो चाहे बुरे हों। तो आप लोग ऐसे ही अपना फीडबैक देते रहें, प्यार देते रहें। instagram पे अगर मुझे आप लोगों ने फॉलो नहीं किया तो instagram पे फॉलो कर लें, वहाँ पे भी मैं अपनी काफ़ी सारी जो फ़ोटोज़ वगैरह हैं वो अपलोड करती रहती हूँ, अपने जो व्लॉग्स हैं उनके उनके मुतालिक अपडेट जो है वो वहाँ पे अपलोड करती हूँ। तो आप लोग मुझे instagram पे भी फॉलो कर लें, लिंक यहाँ पे मौजूद है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मौजूद है। और इसके अलावा till next video next vlog, अल्लाह हाफिज़।